लो, आ गई बची हुई रोटी की एक और नई रेसिपी। आज मेरे किचन में बनने वाली है रोटी की मज़ेदार, टेस्टी और यूनिक रेसिपी। आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। चलिए फिर रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। ओम साईं राम, आपका मेरे channel secret recipe with LAXMI में स्वागत है। चलिए फिर रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने दो रोटियाँ ली हैं। ये रोटियाँ मैंने सवेरे बनाकर रखी थी और ये वीडियो मैं शाम को शूट कर रही हूँ। अगर आपके पास रात की बची हुई रोटी हो फिर भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चपाती ली है, उसको हल्के हाथों से हमें टाइटली रोल करना है, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, और कैंची की सहायता से उसको हमें रिंग्स में छोटे-छोटे स्लाइस में कट करते जाना है। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप बची हुई रोटी ही लें, उसका टेक्सचर इस रेसिपी के लिए बहुत ही बढ़िया है। अगर आप ताज़ी ताज़ी रोटी लेंगे वो इतनी अच्छी नहीं बनेगी, उसमें अपना ही नेचुरल सॉफ्टनेस रहता है ताज़ी रोटी में, वो इसके लिए उसका टेक्सचर अलग ही हो जाएगा। यहाँ पर एक रोटी कट हो चुकी है, उसी तरह हम दूसरी भी रोटी लेंगे, उसको रोल करके अच्छे से टाइटली रोल करेंगे, जैसे कट करते वक्त तकलीफ ना हो, और कैंची की सहायता से इस रोल से हम चप, स्लाइस कट करके लेंगे। इस तरह मैंने रोटियों के लच्छे बना के ले लिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने के बाद इन लच्छों को हमें डालना है। यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान दें, हमें गैस का फ्लेम लो रखना है। फास्ट गैस पर ये लच्छे तलने से वो जल्दी पक जाएँगे, लेकिन खाते वक्त वो उतना स्वाद नहीं देंगे, वरना ये जल भी सकते हैं। इन्हें सॉफ्ट स्लो गैस पर फ्राई करने से ये एकदम क्रंची बनेंगे। यहाँ देख सकते हैं ये इनका कलर चेंज हो चुका है, ये गोल्डन ब्राउन सुनहरे रंग के हो चुके हैं। अब ये फ्राई अच्छे से हो चुके हैं। अब इनको हम बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर इनको पकड़ना है थोड़ी देर के लिए, जैसे कि इनका एक्स्ट्रा तेल निकल जाए, और इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह बचे हुए दूसरे भी लच्छे चपाती लेंगे और उनको हम फिर से निकाल लेंगे। इस तरह सब फ्राई हो चुके हैं। इनको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और इनको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। अगर आप चाहें तो इनको ऐसे ही नमक मिर्च लगाकर खा सकते हैं, ये ऐसे भी टेस्टी बहुत बनेंगे। लेकिन यहाँ पर हम इसकी अलग से रेसिपी बनाने वाले हैं। इसके लिए यहाँ मैं इनके लंबे लंबे लच्छे हैं जो हैं उनको थोड़ा क्रश करके ले रही हूँ। उसी पैन में मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल थोड़ा गर्म होने के बाद उसमें मैंने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। उसी के साथ आधा चम्मच मैंने राई डाल दी है। इन दोनों को अच्छे से पकने के बाद इसमें मैं लहसुन की कलियाँ छोटी-छोटी कट करके रखी हुई थी वो डाल देंगे। लहसुन को भी अच्छे से इसके साथ हम पकाएंगे। इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं थोड़ी हरी मिर्च का इस्तेमाल करने वाली हूँ।
हमारे घर में तीखा कम खाते हैं, इसके लिए मैंने यहाँ दो हरी मिर्च ली है। अगर आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्च भी ज़्यादा डाल सकते हैं, उसका भी फ्लेवर यानी स्वाद अच्छा आता है। और उसी के साथ यहाँ पर मैंने दो प्याज छोटे छोटे कट करके ले लिए थे, वो भी डाल दिए हैं। प्याज को भी हमें ज़्यादा नहीं पकाना, गुलाबी रंग आने तक पकाएँगे, जैसे कि प्याज में से कच्ची स्मेल ना आए। उसी के साथ इसमें मैंने एक टमाटर कट करके ले लिया है। यहाँ पर मैंने जूसी टमाटर लिया था, ज़्यादा पका हुआ, जैसे कि उसकी टेस्ट भी बढ़िया आए। यहाँ पर प्याज टमाटर अच्छे से पक चुका है। उसमें मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, उसी के साथ नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है। यहाँ पे मैंने सिर्फ घर के मसालों का यूज किया है, एक्स्ट्रा कोई मसाला नहीं डाला। इस रेसिपी की टेस्ट बढ़ाने के लिए यहाँ पर मैंने चाट मसाले का भी इस्तेमाल किया है। आप प्लीज़ मेरे को कमेंट करना ना भूलें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताइए। आपके कमेंट हमारे लिए इंस्पायरेशन रहता है। यहाँ पर सब पक चुका है प्याज टमाटर अच्छे से। जो हमने रोटी के लच्छे बनाकर रखे थे वो अब इसमें डाल देंगे। प्याज टमाटर के साथ लच्छों को अच्छे से हमें पकाना है। यहाँ पर हम उनको मिक्स करके लेंगे। लगातार चलाते हुए प्याज टमाटर के साथ लच्छों को हमें मिक्स करना है। ये इनको हमें दो से तीन सेकंड के लिए यानी आधे मिनट के लिए भी पका सकते हैं। यहाँ ऑलरेडी ये पक चुके हैं, इन्हें हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं। ऊपर से हम धनिए से, हरे धनिए से इसकी गार्निशिंग करेंगे। यहाँ इसका स्वाद इतना टेस्टी है, अगर आप एक बार बनाएंगे इसे बार-बार खाएंगे। बची हुई रोटी की ये एकदम यूनिक रेसिपी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जैसे कि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन पहली बार मिल जाए। यहाँ पर लच्छे रेडी हो चुके हैं और मेरी यूनिक रेसिपी बन के रेडी है। उसको मैंने सर्व करके लिया है। आपको इसको ज़रूर बनाना है और इसको ट्राई करना है। हर बार नई रेसिपी ज़रूर ट्राई करते रहें। अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।